अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज Onyx International लेकर आया आपके लिए एक खूबसूरत तरीन हाउस, अल्ट्रा मॉडर्न किस्म का ये हाउस है। और यहाँ हम इस वक्त हैं, ये Bahria Town phase 3 है। और अगर मैं बात करूँ इसकी सेरेनिटी की तो लेफ़्ट साइड पे आपको 50 फीट वाइड रोड मिल जाता है, राइट साइड पे भी। और राइट साइड पे इसके बिल्कुल ये आप अगर मैं बात करूँ तो बुलेवार्ड गुजर रहा है, बहुत ही इजी एक्सेस है इसकी। और लेफ़्ट साइड पे भी इसके 50 फीट वाइड रोड है और आगे से गली जो है वो डेड एंड है। ये एक बेनिफिट है आपको। और ये क्या बात है इस घर की। आए चलते हैं, इसका मैं आपको अंदर से विज़िट कराता हूँ। और विज़िट कराने से पहले मैं आपको थोड़ा सा इसका ये बाहर का खूबसूरत ग्रीन एरिया दिखाता जाता हूँ। क्या बात है। और बात करें अगर इसके डोर की तो ये क्या मॉडर्न स्टाइल में ये डोर बनाया गया है। चलें बढ़ते हैं घर के अंदर। यहाँ पे आप तकरीबन 5 से 6 गाड़ियाँ आराम से खड़ी कर सकते हैं इसके पोर्च में। आप इसका सीलिंग वर्क चेक करें, यहाँ पे आपको अच्छी खासी स्पेशियस पार्किंग मिल जाती है। ये एक छोटा सा प्यारा सा ब्यूटीफुल सा लॉन मिल जाता है। ये इस घर की एक ग्रैंड एंट्रेंस है और ये सामने स्पेशियस पार्किंग। चलते हैं अब इस ग्रैंड एंट्रेंस से अंदर की तरफ। ये तकरीबन 10 फुट का एक सॉलिड डोर है। यहाँ से आपको लाइट मिल जाती है। डोर चेक करें आप, कितना खूबसूरत तरीन काम हुआ है डोर पे। घर के अंदर एंटर होते हैं तो यहाँ पे लॉबी में आपको एक डबल हाइटेड एंट्रेंस मिलती है। और ये शैंडलियर चेक करें, खूबसूरत शैंडलियर। और उसके पास साथ एक मार्बल की एक वॉल आ रही है नीचे की तरफ, मार्बल वर्क हुआ हुआ है, बहुत ही प्यारा किस्म का। ये 6 बेडरूम हाउस है और यहाँ से हम एंटर होते हैं इसके डाइनिंग की तरफ, ड्राइंग एंड डाइनिंग की तरफ। यहाँ से आपको खूबसूरत व्यू बाहर की तरफ मिल जाता है। वाह, क्या इन्होंने हाइट रखी हुई है और क्या यहाँ से व्यू है। और साथ में एक पितकू सा आपको पाउडर रूम मिल जाता है।
ये आप इसका ड्राइंग देखें और ये इसका वर्क देखें, इसका ये यहाँ पे टाइल वर्क किया गया है खूबसूरत, और ये विंडोज़ हैं। Then आप इसका ये सीलिंग वर्क चेक करें और इसके साथ एक खूबसूरत शैंडलियर है, बड़ा ही एलिगेंट। यहाँ से आपकी बाहर से भी इसकी एंट्रेंस है और एक घर के अंदर से भी इसकी एक एंट्रेंस है। यहाँ से ये ऊपर की तरफ रास्ता जाता है और यहाँ से हम चलते हैं इस घर के अंदर की तरफ, राइट। और ये आप एंट्रेंस चेक करें, हाइटेड दरवाजे यहाँ बनाए गए हैं, एक हाइटेड एंट्रेंस दी गई है। ये देखें जी, ये है इसका लिविंग रूम। यहाँ पर जो लाइटनिंग इफेक्ट है विंडो की वजह से, क्या कमाल की बात है, एक बिल्कुल टिमटिमाती हुई फीलिंग आती है। और ये आप चेक करें, वाओ वाओ फैक्टर आता है यहाँ पर। और ये आप साथ में ये वॉल चेक करें, ये मीडिया वॉल है इसकी, और मीडिया वॉल पे भी टाइल वर्क किया गया है। और बिल्कुल लिविंग रूम के सामने एक किचन है। और अगर मैं मीडिया वॉल की सेकंड साइड पे बात करूं, ऑपोजिट साइड पे बात करूं, तो यहाँ पे भी ये टाइल वर्क किया गया है। वाह, क्या कॉम्बिनेशन है। अब चलते हैं हम इसके किचन की तरफ। ये इसका किचन है और ये किचन की एंट्रेंस है। किचन में जैसे ही आप एंटर होते हैं तो सामने आपको एक डबल डोर फ्रिज मिल जाती है। यहाँ से आप बाहर देख सकते हैं, हेलो हाई कर सकते हैं। <laughs> और ये हम अब दे रहे हैं आपको किचन का व्यू। ये यहाँ पे सामने सारी कैबिनेट्स हैं। वाओ, बड़ा अच्छा काम किया गया वाइट कलर में यहाँ पे। और सारी यहाँ पे यूवी ग्लास की जो प्लाई हैं वो यूज़ की गई हैं। या वुडन हॉब चेक करें, वाओ। यहाँ आपने बर्तन वगैरह रख सकते हैं। और इसके साथ यहाँ पे आपको वाओ, और इसके बिल्कुल साथ आपको माइक्रोवेव एंड ग्रिलर मिल जाता है। और यहाँ पे आपको मिल जाता है इसका डर्टी किचन। चलते हैं डर्टी किचन की तरफ। और ये है इसका डर्टी किचन। ये बड़ा एलिगेंट काम किया गया है, बड़े अच्छे कलर कॉम्बिनेशन यहाँ यूज़ किया गया है जो कि बिल्कुल भी आंखों को चुभते नहीं हैं और हमेशा फ्रेश फील देते हैं। नाउ हमें अब चलते हैं इसके बेडरूम्स की तरफ। ये ग्राउंड पे आपके पहले आपको यहाँ मिल जाएगी बेडरूम के साथ एक छोटी सी स्टोरेज प्लेस। यहाँ पे आपकी कैबिनेट्स भी हैं और एक स्टोरेज प्लेस है। ये देखिए वार्डरोब्स हैं, यहाँ सारा आप अपना सामान वगैरह रख सकते हैं और इसको लॉक कर लें। ठीक है, अब हम चलते हैं अब बेडरूम्स की तरफ। राइट, ये इसका पहला बेडरूम है। क्या माशाल्लाह माशाल्लाह बेडरूम है, क्या लाइटनिंग कमरा है। ये चेक करें आप, ये सामने मीडिया वॉल है और ये इस वॉल पे क्या काम किया गया है। जो चारों साइडें हैं इस कमरे की उस पर डिफरेंट काम किया गया है और बड़ा प्यारा काम किया गया है। और यहाँ से जो आप व्यू चेक करें, क्या बात है, क्या बात है। इस कमरे में जो रहेगा वो बिल्कुल भी बोर नहीं होगा। अच्छा जी, ये आपकी यहाँ से हम चलते हैं, ये आपकी वार्डरोब्स आ जाती हैं बाथरूम के बिल्कुल साथ। और ये आप एक एलिगेंट सा प्यारा सा बाथरूम चेक करें, वाह। ये वैनिटी चेक करें इसके, और ये इसका कमोड है। और इसके बिल्कुल बैक साइड के ऊपर आपको इसका शावर प्लेस मिल जाती है। जल्दी से चलते हैं दूसरे बेडरूम की तरफ और देखते हैं वहां पे क्या सरप्राइज है हमारे लिए। ये है इसका सेकंड बेडरूम की एंट्रेंस। ये आप सीलिंग वर्क चेक करें, वाओ।
चलते हैं अंदर। ये आपको सामने मीडिया वॉल मिल जाती है, सामने वॉशरूम की एंट्रेंस है, कैबिनेट्स हैं और ये आपकी बेड वॉल मिल जाती है। वाओ, क्या यहाँ पे काम किया गया है। मैं आपको थोड़ा क्लोज से दिखाता हूँ, ये चेक करें आप। एक स्पेशियस बेडरूम है और अब हम एंटर होते हैं इसके वॉशरूम की तरफ। ये यहाँ पे कैबिनेट्स हैं और ये रहा इसका वॉशरूम। वाओ, ज़बरदस्त। इसकी वैनिटी है और ये यहाँ पे बिल्कुल आप एक सेपरेट शावर स्पेस। चलते हैं अब इसके अपर पोर्शन की तरफ जल्दी से। और लेकिन अगेन जब हम यहाँ से बाहर निकल होते हैं तो जो फैक्टर मिलता है यहाँ पे हमें डबल हाइट का, क्या वो रॉयल फील आती है। और यहाँ से हम दरवाजे से बाहर भी जा सकते हैं। आप यहाँ से इसको सेपरेट करके एज अ double unit भी यूज़ कर सकते हैं। अपर पोर्शन वाले वहाँ से इसको यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से हम चलते हैं ऊपर की तरफ, यहाँ पे भी आपको एक डबल हाइट मिलेगी। ये देखें आप, ज़बरदस्त। Let's go. जैसे हम उसके ऊपर एंटर होते हैं इस घर में माशाल्लाह, तो ये आपको एक सामने बिल्कुल स्टेयर के ऊपर जाते हुए मिलते हैं, ठीक है। और ये मिल जाता है आपको लिविंग रूम, वाओ। और साथ में जिसकी मैं बात कर रहा था, एक खूबसूरत शैंडलियर। यहाँ से आप नीचे देखें कौन आया है। और यहाँ से ये हम लिविंग रूम में एंटर होते हैं और यह व्यू चेक करें, ये विंडोज चेक करें। कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही मिनिमल यूज़ किया गया है यहाँ पे। और मीडिया वॉल अगेन मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पे मीडिया वॉल पे टाइल वर्क किया गया है और साथ में ये वुड वर्क किया गया है, जो कि बहुत ही प्यारा कॉम्बिनेशन है। यहाँ से स्टेयर्स जाती हैं आपके अपर लेवल की तरफ, वो हम बाद में जाते हैं, लेकिन हम साथ में चलते हैं इसके एक किचन की तरफ। यहाँ से इसका किचन एंटर होता है।
यहाँ पे कलर्स बड़े लाइट यूज़ किए गए हैं, यहाँ पे मार्बल यूज़ किया गया है। ये साथ ही एक छोटी सी गैलरी है किचन के साथ। और हम चलते हैं बाहर की तरफ। ये है यहाँ से आपका एक खूबसूरत बेडरूम। वाओ, आप इसकी फ्लोरिंग चेक करें, इसकी वॉल चेक करें, एंड then इसका सीलिंग वर्क, इसकी media wall, and then wardrobe area, and then इसका खूबसूरत वॉशरूम। वैनिटी देखें, मिरर। चलते हैं हम सेकंड बेडरूम की तरफ। यहाँ से उम्मीद है कि आपको घर बहुत पसंद आ रहा होगा। ये वीडियो आपने एंड तक लाजमी देखनी है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है। और शेयर करने से ये होगा कि ये जिसको इसकी ज़रूरत होगी वहाँ तक ये पहुँच जाएगी, ज़रूरतमंद तक। ये इसका अपर फ्लोर का सेकंड बेडरूम है, ये चेक करें आप, ये इसके वॉल चेक करें और यहाँ पे ये काम चेक करें आप। वाह, इसका सीलिंग वर्क और then media wall, और यहाँ पे कैबिनेट्स ज़्यादा दी गई हैं, वो मैं आपको दिखाता चलूँ। ये कैबिनेट्स हैं और साथ में इसके ये इसका बाथरूम, बाथरूम में ये वैनिटी, और उसके बाद ये आपका शावर स्पेस आपको यहाँ मिल जाती है, राइट। अब हम चलते हैं इसके अपर पोर्शन के थर्ड बेडरूम के। ये इसका थर्ड है, फोर्थ है। ये बेसिकली 6 बेडरूम हाउस है। और यह इसकी आप फ्लोरिंग चेक करें, इसकी आप वॉल चेक करें, मीडिया वॉल देखें, सामने विंडो का इफेक्ट देखें। काफ़ी वाइड विंडोज़ यहाँ दी गई हैं और हर कमरे में जो बेड वॉल है वो बड़ी डिफरेंट दी गई है।
और यहाँ से हम चलते हैं इसके बाथरूम की तरफ। इसका शावर एरिया जो कि बिल्कुल ही सेपरेट है। बेसिकली ये 6 बेडरूम हाउस है और यहाँ से आप व्यू चेक करें, Flooring, wall work, ceiling work and wide windows, ये आपको कम ही घरों में मिलती है, बहुत कम घरों में। और साथ में वाइड विंडोज़ के साथ एक खूबसूरत व्यू बहुत ही कम घरों में आपको मिलता है। ये आप मीडिया वॉल देख सकते हैं और सामने ये आप बहरिया की एंट्रेंस देख सकते हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पे आप जो भी इस कमरे में रहेगा अगेन वो बिल्कुल भी यहाँ से बोर नहीं होने लगा। और ये इसका वॉशरूम एंड अब हम चलते हैं इसकी रूफ की तरफ जो कि यहाँ से हम जाने लगे हैं। ये चेक करें, वाओ। चले जी इस घर के हम रूफ पे भी जाके देखते हैं। इस घर की जो डिमांड है, वो है 10 करोड़ और 50 लाख रुपए। ये आप यहाँ से इसका व्यू देख सकते हैं और एक एंजॉय कर सकते हैं अपनी tea coffee with a beautiful view, with a beautiful serenity. और इसकी डिमांड मैं अगेन आपको बताना चाहता हूँ, 10 करोड़ 50 लाख रुपए इसकी डिमांड है। आपने ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है, लाइक करना है और कमेंट करना है कि आपको ये घर कैसा लगा। Thank you very much. हमारी वीडियोस देखते रहें। अल्लाह हाफिज़।